हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अमेजिंग चाइनीज ड्रामा लेकर आई हूँ। ड्रामा के स्टार्टिंग में हमें कुछ कार्स को दिखाया जाता है, जिनमें से एक रिचेस्ट बूढ़ा आदमी निकलकर बाहर आता है, जो कि मिस्टर तियान है। वो अपने आदमियों के साथ एक टेम्पल में जाता है और वहाँ जाकर प्रे करता है कि प्लीज गॉड मुझ पर दया करो, मेरी हेल्प करो ताकि मैं अपने बेटे को ढूंढ सकूँ, जिसे मैं सालों पहले खो चुका हूँ। अब हम मिस्टर तियान के गले में एक लॉकेट देखते हैं, जिससे एक गोल्डन लाइट आ रही थी। तभी वहाँ पर मिस्टर तियान का असिस्टेंट आकर कहता है, बॉस ये खबर आपके बेटे के बारे में है। ये सुनकर मिस्टर तियान बहुत खुश हो जाते हैं और उससे कहते हैं, जल्दी से मेरे बेटे को घर लेकर आओ। अगले सीन में हम मेन लीड यूफेन को देखते हैं, जिसके पास भी अपने फादर जैसा ही एक गोल्डन लॉकेट था। यूफेन के साथ उसका फ्रेंड चियान भी होता है, जो उसे शादी के लिए कॉन्ग्रेचुलेट करता है। तभी यूफेन के पास उसकी मॉम का कॉल आता है, जो उससे कहती है, बेटा क्या आज तुम अपनी वाइफ किंग को पिकअप करने जा रहे हो? तो यूफेन कहता है, हाँ मैं बहुत जल्दी किंग किंग को ले आऊंगा। फिर उसकी मॉम बोली, ठीक है जल्दी करो, तुम्हारे सारे रिलेटिव्स और फ्रेंड्स पहुंच चुके हैं, वो लोग ब्राइड को देखने का इंतजार कर रहे हैं। तभी यूफेन अपनी मदर इन लॉ के पास जाकर कहता है, मॉम मैं किंग किंग को पिकअप करने के लिए आया हूँ। लेकिन उसकी मदर इन लॉ कहने लगी, यूफेन मैं तुम्हें साफ साफ बता दूं कि जैसा तुम्हारा बैकग्राउंड है तो मेरी बेटी से शादी करना तुम्हारे लिए इतना आसान नहीं है, तुम्हें आज अपनी सिंसियरिटी शो करनी होगी। तो यूफेन बोला, मॉम मैं डेफिनेटली किंग किंग को बहुत खुश रखूंगा। तभी उसकी मदर इन लॉ हंसते हुए बोली, फिर ठीक है तुम जाओ। ये कहकर वो साइड हो जाती है। तभी यूफेन देखता है कि सीढ़ियों पर वाइन की बोतल्स रखी हुई थी। फिर उसकी मदर इन लॉ कहने लगी, अगर तुम्हें मेरी बेटी चाहिए तो तुम्हें ये सारी वाइन पीनी होगी। ये सुनकर यूफेन कहने लगा, लेकिन मॉम हमें शाम तक चर्च जाना है। तभी किंग किंग का भाई आकर बोला, तुम्हें ये सारी वाइन्स पीनी होंगी, अगर तुम ये नहीं कर सकते तो तुम मेरी बहन को यहाँ से नहीं ले जा सकते। इसके बाद यूफेन एक एक करके सारी बोतल्स को पीना शुरू कर देता है। तभी उसको वॉमिटिंग भी होने लगती है। उसका फ्रेंड चियान उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन यूफेन उसकी बात नहीं सुनता और फिर से वाइन पीना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से उसकी हालत भी खराब होती जा रही थी।
拜拜。叶子，别喝了。
तभी चियान उसके पास आकर उसके हाथ से वाइन छीन लेता है
哎，叶子。
और फिर उसकी मदर इन लॉ से कहता है, यूफेन और नहीं पी सकता, क्यों ना हम इसे स्किप कर देते हैं। तो मदर इन लॉ कहती है, वो मेरी बेटी से शादी कर रहा है, मैं उसकी मॉम हूँ तो ये सब मैं डिसाइड करूंगी। तभी चियान बोला, लेकिन एक लिमिट होनी चाहिए, यहाँ पर तो अभी बहुत सारी वाइन्स बाकी है। इस पर मदर इन लॉ बोली, ठीक है फिर उसे एक बोतल के सात सौ डॉलर पे करने होंगे। ये सुनकर वो दोनों शॉक्ड हो जाते हैं। फिर मदर इन लॉ कहने लगी, अगर तुम इतने पैसे पे कर सकते हो तो तुम्हें ड्रिंक्स पीने की कोई जरूरत नहीं। तभी चियान यूफेन से कहता है, यहाँ पर तो अभी भी बारह बोतल्स बाकी है, इसका मतलब तुम्हें चार हजार दो सौ डॉलर पे करने होंगे। तभी मदर इन लॉ कहती है, चलो मैं तुम्हें दो ऑप्शंस देती हूँ, या तो तुम इन वाइन्स को पी जाओ या फिर पैसे दे दो।
लेकिन यूफेन के पास इतने पैसे नहीं थे। तभी चियान उससे कहता है, अगर तुमने सारी बोतल्स पी ली तो तुम मर भी सकते हो। फिर यूफेन एक एनवलप में अपना क्रेडिट कार्ड डालकर अपनी मदर इन लॉ को दे देता है, जिसे लेते हुए उसकी मदर इन लॉ कहती है, चलो तुमने टेस्ट पास कर लिया है। अब अंदर चलते ही हम मिस्टर तियान के असिस्टेंट को देखते हैं, जो अपनी बेटी लीजुई के साथ थे। तभी एक आदमी उससे कहता है कि मुझे खबर मिली है कि आज यंग मास्टर यूफेन की शादी है। ये सुनते ही असिस्टेंट अपने बॉस को कॉल करके कहता है, यंग मास्टर आज शादी करने जा रहे हैं। तो बॉस कहता है, ये मामला तुम मुझ पर छोड़ दो, लेकिन ये याद रखना कि शैन तियान के बेटे की वेडिंग बहुत धूमधाम से होनी चाहिए। इसके बाद असिस्टेंट अपनी बेटी लीजुई से कहता है, तीन दिन में हमें एक पार्टी अरेंज करनी है जिसमें यंग मास्टर को इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा और हमें उनके लिए ग्रैंड वेडिंग भी ऑर्गेनाइज करनी है। वहीं दूसरी ओर हम यूफेन को देखते हैं, जो किंग किंग को लेने के लिए जैसे ही अंदर जाता है तो सामने किंग किंग की दो फ्रेंड्स उसका रास्ता रोक लेती है। यूफेन उन दोनों को पैसों का एनवलप दे देता है, लेकिन तभी उनमें से एक लड़की बोली, ये काफी नहीं है, इंसान अगर किसी को हासिल करना चाहता है तो उसके लिए वो जितना भी करे कम है। तभी किंग किंग का भाई कहता है, तुम्हें मेरी सिस्टर के लिए अपनी सिंसियरिटी को प्रूव करना होगा। इस पर यूफेन हंसते हुए बोला, ठीक है बताओ तुम लोग मुझसे और क्या चाहते हो। इस पर मदर इन लॉ कहती है, तुम्हें हमें डोर ओपनिंग गिफ्ट में चौदह हजार डॉलर देने होंगे। यूफेन शॉक्ड होकर कहता है, क्या आपने पहले मुझसे ऐसी कोई बात नहीं की थी, फिर अचानक से मैं इतना सारा अमाउंट कहाँ से लाऊंगा। इस पर मदर इन लॉ कहती है, मुझे इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि तुम पैसे कहाँ से लाओगे, लेकिन अगर तुमने पैसे नहीं दिए तो तुम दरवाजे से अंदर नहीं जा सकते। तभी चियान गुस्से में कहता है, आप लोग ये कैसी बातें कर रहे हैं, हम लोग आपको पहले बयालीस सौ डॉलर दे चुके हैं और अब तुम लोग फिर से चौदह हजार डॉलर मांग रहे हो, ये शादी रहने ही देते हैं। तभी यूफेन के पास उसकी मॉम का मैसेज आता है कि हम लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। तभी चियान गुस्से में अपना कोट उतार कर फेंक देता है और उससे कहने लगा, तुम्हें ये शादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये लोग तुम्हें बुली कर रहे हैं और इनको तुम एक चलती फिरती कैश मशीन नजर आ रहे हो। लेकिन यूफेन उससे कहता है, मुझे ये बताओ क्या तुम्हारे पास पैसे हैं? तो चियान कहने लगा, क्या तुम पागल हो गए हो, ये लोग तुम्हें फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। तभी यूफेन बोला, एक घंटे में शादी स्टार्ट होने वाली है, मॉम और सभी गेस्ट होटल में मेरा और किंग किंग का वेट कर रहे हैं। तभी चियान कहता है, मेरे पास सिर्फ चार सौ डॉलर्स बचे हैं जो मैंने तुम्हारे बैंक में ट्रांसफर कर दिए हैं। इसके बाद वो अपनी मदर इन लॉ से बोला, ये देखिए मेरे पास सिर्फ सात हजार डॉलर्स हैं, क्या इतने काफी नहीं है? तो किंग किंग का भाई कहता है, अगर एक पैनी भी कम हुई तो हम इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इस पर यूफेन बोला, मॉम पहले आप हमारी शादी होने दीजिए, शादी के बाद मैं आपको बाकी का अमाउंट भी दे दूंगा। तो किंग किंग का भाई बोला, लेकिन अगर तुमने शादी के बाद पैसे देने से इनकार कर दिया तो? तभी किंग किंग की एक फ्रेंड शुयू से अपना क्रेडिट कार्ड देते हुए कहती है, तुम बाकी के पैसे इसमें से दे सकते हो। लेकिन यूफेन कहता है, नहीं सुयू मैं तुम्हारे पैसे नहीं ले सकता। तो सुयू कहती है, चीजें इस पॉइंट पर आ चुकी हैं कि तुम्हें पैसे लेने होंगे और मैं विश करती हूँ कि किंग किंग और तुम्हारी शादी के बाद तुम हमेशा खुश रहो। फिर यूफेन उसे thanks कहता है। इसके बाद वो अपनी मदर इन लॉ को क्रेडिट कार्ड देते हुए बोला, मॉम आप इसे एक्सेप्ट करो। किंग किंग का भाई तुरंत वो क्रेडिट कार्ड ले लेता है और फिर उसकी मदर इन लॉ से प्यार से कहने लगी, बेटा मैं तुम्हारे लिए चीजों को मुश्किल नहीं बनाना चाहती, मुझे बस ये कंफर्म करना था कि किंग किंग जिससे शादी कर रही है वो उसे हमेशा खुश रखेगा, तो अब तुम अंदर जा सकते हो। इसके बाद यूफेन बहुत खुश होकर किंग किंग के रूम में जाता है और फिर उसे फ्लावर्स देते हुए बोला, मैं तुम्हें लेने के लिए आ गया। किंग किंग जैसे ही फ्लावर्स लेने लगती है तभी उसकी फ्रेंड उसे रोक कर बोली, तुम्हें इतनी जल्दी किस बात की है, ये बात अभी खत्म नहीं हुई।
तो यूफेन बोला, क्या अभी भी कुछ बाकी है? तो उसकी फ्रेंड कहती है, तुम्हें कसम खानी होगी। यूफेन कहता है हाँ हाँ क्यों नहीं। ये कहते हुए वो कसम खाता है कि मैं अपनी वाइफ का हमेशा ख्याल रखूंगा और उसे कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगा, क्या इतना काफी है? ये कहकर वो किंग किंग को फिर से फ्लावर्स देने लगता है, लेकिन यूफेन की मदर इन लॉ उसे फिर से रोक कर बोली, एक आखिरी शर्त रह गई है। ये कहकर वो अपने बेटे से एक पेपर मंगवाती है और यूफेन से कहती है, तुम्हें इस पेपर्स पर लिखी सभी कंडीशंस को मानना होगा, उसके बाद ही तुम किंग किंग को यहाँ से ले जा सकते हो। इसके बाद वो शर्त पढ़कर सुनाने लगती है। पहली शर्त यह है कि शादी के बाद तुम्हें जितने भी इनकम मिलेगी तुम वो सारे पैसे लाकर किंग किंग को दोगे, फिर वो डिसाइड करेगी कि तुम्हें मंथली कितने पैसे देने हैं। दूसरी शर्त यह है कि तुम सारी लड़कियों से अपना कॉन्टेक्ट खत्म कर दोगे और तुम्हारी जितनी भी प्रॉपर्टी है वो शादी के बाद तुम्हारे और किंग किंग के नाम पर होगी। बच्चों के सरनेम भी उसकी मदर के नाम पर ऐड होंगे। इस तरह करते हुए वो सातवीं कंडीशन पे आ जाती है और कहती है, तुम्हें शादी के बाद घर के सारे काम करने होंगे और हमेशा किंग किंग की नजरों के सामने रहना होगा। लास्ट कंडीशन ये है कि तुम शादी के बाद अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रहोगे। ये सुनकर यूफेन शॉक्ड हो जाता है। फिर उसकी मदर इन लॉ कहने लगी, अगर तुम इन कंडीशंस को नहीं मानोगे तो मेरी बेटी के पास ये राइट होगा कि वो तुम्हें घर से निकाल दे और डिवोर्स के बाद तुम्हें मुआवजे के रूप में सत्रह लाख डॉलर्स देने होंगे, वो भी एक साल के अंदर। क्या तुम ये सब एक्सेप्ट करते हो? तभी चियान गुस्से में कहता है, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कि बच्चों का सरनेम उसकी मदर के नाम से हो? तो किनकिन की फ्रेंड लियो भी गुस्से में कहती है, जब एक वुमेन नौ मंथ तक प्रेग्नेंट हो सकती है और उस बच्चे की परवरिश कर सकती है तो सरनेम माँ के नाम पर क्यों नहीं हो सकता? तुम ये समझते हो कि मेंस की इज्जत सिर्फ इसमें है कि बच्चे का लास्ट नेम फादर के नाम पर हो। फिर चियान चिल्लाते हुए बोला, तुम्हें क्या लगता है कि सिर्फ तुम ही हो जो तकलीफ में हो? ये कार, ये घर, सब कुछ मेरी फैमिली ने तुम्हें पे किया है। तो लियो भी चिल्लाते हुए बोली, हमने तुम्हें ये सब खरीदने के लिए फोर्स नहीं किया था, अगर तुम चाहो तो तुम ये वेडिंग कैंसिल भी कर सकते हो। फिर उसकी मदर इन लॉ बोली, क्या तुम इन सभी कंडीशंस को एक्सेप्ट करते हो? तो लियो किनकिन से कहती है, यूफेन अभी हेजिटेट हो रहा है, किनकिन तुम्हें एक बार फिर से इसके बारे में सोच लेना चाहिए क्योंकि तुम इससे बेटर डिजर्व करती हो। तो यूफेन गुस्से में उससे कहता है, अपनी बकवास बंद करो। तो लियो उसके पास जाकर बोली, तुम शादी करने जा रहे हो और फिर भी इतना हेजिटेट हो रहे हो, एक बार अपने आप को देखो, क्या तुम ये डिजर्व करते हो? ये सुनकर वो उसे एक स्लैप मार देता है। तो लियो गुस्से में कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसी है मुझे थप्पड़ मारने की? फिर किनकिन भी उससे गुस्से में कहती है, यूफेन ये तुम क्या कर रहे हो? तो यूफेन उससे बोला, किंगकिंग तुम अब बोल रही हो, मैं तीन साल से तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन तुम्हारे घर वाले मेरे साथ ये क्या कर रहे हैं? तो किनकिन कहती है, अभी तो तुमने कहा था कि तुम मुझे अच्छे से ट्रीट करोगे। यूफेन कहता है, क्या मैंने कभी तुम्हें अच्छे से ट्रीट नहीं किया? मैंने बस तुमसे ये पूछा था कि तुम्हारे घर वालों का क्या मतलब था। इस पर किंगकिंग कहती है, तुम में अभी भी हिम्मत है कि तुम मुझसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछो। इस पर किनकिन कहने लगी, यूफेन तुम बदल चुके हो, तुम पहले बिल्कुल भी ऐसे नहीं थे, पहले मैं तुमसे जो भी कहती थी तुम मान जाते थे, लेकिन आज तो हमारी शादी है, क्या तुम मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते? तो यूफेन कहता है, ऐसा कब हुआ है कि मैंने तुम्हें कुछ ना दिया हो, लेकिन एक लिमिट होनी चाहिए। ये सुनकर किंग किंग कहती है, तो तुम ये कहना चाहते हो कि मैं बिना वजह के परेशानी पैदा कर रही हूँ? यूफेन अभी तक तो हमारी शादी भी नहीं हुई, क्या तुम मेरे साथ ऐसे ही बिहेव करोगे? ये सुनकर यूफेन बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और ना चाहते हुए भी वो किनकिन को सॉरी बोलता है। लेकिन किंग किंग कहने लगी, ऐसे नहीं, तुम्हें अपने घुटनों पर बैठकर मुझसे माफी मांगनी होगी, अगर तुम मुझसे प्यार करते हो तो अपनी सिंसियरिटी दिखाओ। ये सुनकर वो उसके सामने घुटनों पर बैठ जाता है, लेकिन किनकिन कहती है, अब मैं तीन तक गिनूंगी और तुम अपना सर नीचे करके माफी मांगो।
फिर यूफेन उसके सामने सर झुकाता है तो किनकिन उसे माफ कर देती है। इसके बाद यूफेन कहने लगा, मुझे तुमसे इन शर्तों के बारे में कुछ बात करनी है क्योंकि उनमें से एक शर्त मुझे ठीक नहीं लगी। तो किंग कहने लगी, यूफेन तुमने कहा था कि तुम मुझसे प्यार करते हो और अब तुम मेरे लिए शर्तें भी एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो यूफेन कहता है, मैं बाकी सारी शर्तें मानने के लिए तैयार हूँ, मैं अपनी सारी सैलरी तुम्हें दूंगा, तुम्हारे अलावा किसी और लड़की के साथ कॉन्टेक्ट नहीं रखूंगा, यहाँ तक कि अपने बच्चों का सरनेम भी तुम्हारे नाम से होगा, लेकिन बस मेरी मॉम को तुम हमारे साथ रहने दो। किनकिन चिल्लाते हुए बोली, बिल्कुल भी नहीं, सिर्फ हम दोनों साथ रहेंगे। तो यूफेन कहता है, लेकिन मॉम ने हमारी वेडिंग के लिए अपना घर बेच दिया, यहाँ तक कि अपनी सारी सेविंग्स भी स्पेंड कर दी, अगर वो मेरे साथ नहीं रही तो उनके पास रहने के लिए कोई जगह नहीं होगी। किंग किंग कहती है, मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन तुम्हारी मॉम हमारे साथ नहीं रह सकती। फिर यूफेन चिल्लाते हुए बोला, किंग किंग वो मेरी मॉम है, उन्होंने मुझे पाल पोस कर बड़ा किया है, तो क्या मैं उन्हें रोड पर सोने दूं? किंग किंग कहती है, जो भी हो लेकिन मैं इस बात के लिए कभी एग्री नहीं करूंगी। यूफेन बोला, तो फिर तुम अपनी मॉम को हमारे साथ क्यों रखना चाहती हो? किंग किंग कहती है, क्योंकि उन्होंने मुझे बीस साल तक पाला है, तो मैं उन्हें अपने साथ क्यों नहीं रखूंगी? और मैंने तुमसे पहले ही कहा था, तुम्हारी मॉम के पास अगर रहने के लिए घर नहीं है तो वो तुम्हारी प्रॉब्लम है, इसका हम दोनों से कोई लेना देना नहीं, तुम मुझसे कॉम्प्रोमाइज करवाने की जगह उनके लिए दूसरा घर खरीद लो। फिर यूफेन कहने लगा, मैंने तुम्हारे लिए स्मोकिंग और ड्रिंकिंग बंद की, अब तक की तुम्हारी हर डिमांड पूरी की, तुम्हारी मॉम और भाई को महंगे महंगे वेडिंग गिफ्ट भी दिए, तुम्हारी मॉम ने मुझसे पैसे मांगे, मैंने बिल्कुल कंप्लेन नहीं की, लेकिन मैं भी एक इंसान हूँ, मैं इतना हार्डवर्क करता हूँ, क्या तुम्हारे लिए काफी नहीं है? तभी किंग किंग की मॉम उससे कहती है, मैंने अपनी बेटी को बहुत प्यार से पाला है, तो मैं तुम्हें उसे बुली नहीं करने दूंगी। फिर किंग किंग उससे शादी करने के लिए मना कर देती है। ये सुनकर यूफेन चिल्लाते हुए कहता है, ठीक है अगर तुम यही चाहती हो तो मुझे भी तुमसे शादी नहीं करनी, तुम्हारे घर वालों को लगता है कि मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, लेकिन एक चीज तुम्हें बता दूं, मेरे सपोर्ट के बिना तुम कुछ भी नहीं हो। तो किंग किंग गुस्से में कहती है, तुम इस दुनिया के सबसे फेलियर पर्सन हो, तुम तो अपनी फैमिली को भी सपोर्ट नहीं कर सकते। ये कहकर वो वेडिंग रिंग उसके ऊपर फेंक देती है। तुम्हारा जैसा लड़का जिसकी सैलरी सिर्फ पाँच सौ डॉलर है, वो मेरा हस्बैंड होना डिजर्व नहीं करता। तभी यूफेन किंग किंग की फ्रेंड शुयू से कहता है, सुयू तुम जानती हो कि मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें हमेशा अच्छे से ट्रीट करूंगा, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तो सुयू इसके लिए हाँ कह देती है। ये देखकर किंग किंग कहने लगी, यूफेन ये तुम क्या कर रहे हो, मेरी वेडिंग पर तुम किसी और को प्रपोज कर रहे हो, तुम दोनों के दोनों बहुत शेमलेस हो। तभी किंग किंग का भाई कहता है, मुझे तो लगता है इन दोनों का पहले से अफेयर चल रहा था, इसने तुमसे झूठ बोला। फिर वो यूफेन से कहता है, तुमने मेरी बहन के पाँच साल बर्बाद किए हैं, तो तुम्हें मुआवजे में सत्तर हजार डॉलर देने होंगे। यूफेन उसे किक मारकर नीचे गिरा देता है। तो किंग किंग उससे बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसी है मेरे भाई को हिट करने की, अभी के अभी उससे माफी मांगो। यूफेन कहता है, गलती उसकी है तो मैं माफी नहीं मांगूंगा। किंग किंग उसे स्लैप मारने वाली होती है। यूफेन उसका हाथ पकड़कर बोला, पहले मैंने तुम्हें बर्दाश्त कर लिया था क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता था, लेकिन अब तुम मुझे टच करने की हिम्मत भी मत करना। ये कहकर वो उसे नीचे गिरा देता है और फिर उससे बोला, तीन दिन के अंदर मेरे सारे वेडिंग गिफ्ट वापस कर देना, साथ में वो बाईस हजार डॉलर भी जो तुम्हारी मॉम ने मुझसे लिए हैं। फिर वो सुयू को लेकर वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद किंग किंग की मॉम कहती है, उसकी हिम्मत कैसी है हमसे पैसे वापस मांगने की। किंग किंग बोली, यूफेन मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। तभी वहाँ पर अनाउंसमेंट होती है कि बटलर जियांग यहाँ आने वाले हैं। ये सुनकर किंग किंग का भाई बोला, बटलर जियांग ये तो यू फैमिली से हैं, जिनकी एक मल्टीनेशनल कंपनी है। फिर उसकी मॉम बोली, लेकिन इतने वेल्दी लोग हमारी फैमिली में क्यों आ रहे हैं? तभी बटलर जियांग वहाँ आ जाता है और उनके सामने सर झुकाता है। ये देखकर पूरी फैमिली बहुत खुश हो जाती है। फिर जियांग कहता है, ये शादी इतनी सिंपल तरीके से कैसे हो सकती है? ये तियान ग्रुप की सेलिब्रिटी पार्टी का इन्विटेशन है, वहाँ हम आपकी और यंग मास्टर की एक ग्रैंड वेडिंग ऑर्गेनाइज करेंगे। दूसरी तरफ यूफेन सुयू को बाहर लेकर आता है और उससे बोला, आज मेरी हेल्प करने के लिए thanks. तो सुयू कहती है, मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर रही थी, मैं तुमसे सच में शादी करना चाहती हूँ। सच कहूँ तो मुझे तुमसे तीन साल पहले ही प्यार हो गया था, लेकिन तुम उस वक्त किन किन से बहुत प्यार करते थे, इसीलिए मैंने तुमसे बस साइलेंट लव किया। मैंने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि मैं तुम्हारे सामने कभी अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करूंगी। यूफेन, मैं तुमसे प्यार करती हूँ। ये कहकर वो उसे किस कर देती है। फिर उससे बोली, चलो शादी कर लेते हैं। यूफेन कहता है, सुयू मेरे पास अभी कुछ नहीं है। तो सुयू कहती है, लेकिन मेरे पास सब कुछ है, मुझे सिर्फ तुम्हारी जरूरत है। अगले सीन में वो दोनों अपना मैरिज सर्टिफिकेट ले लेते हैं। तभी यूफेन कहता है, तुमने इन सब चीजों के बारे में एक बार सोच तो लिया ना? तो इस पर सुयू बोली, हमने मैरिज सर्टिफिकेट ले लिया है, क्या तुम अभी भी अपना माइंड चेंज करना चाहते हो? तुमसे शादी करना मेरी लाइफ का बेस्ट डिसीजन है। तो यूफेन कहता है, मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा। फिर सुयू बोली, मैं घर आने से पहले अपने पेरेंट्स को बताना चाहती हूँ और कल मैं तुम्हें उनसे मिलवाने भी लेकर जाऊंगी। फिर वो उसे अपना कार्ड देते हुए कहती है, इसका पासवर्ड तुम्हारी बर्थ डेट है, तुम खाली हाथ मत आना। ये कहकर वो अपने घर चली जाती है। अगले सीन में उसके पास काफी सारी कार आकर रुकती है। बटलर जियांग और उसकी बेटी वहाँ आकर उसके सामने सर झुकाते हैं। तो यूफेन उनसे कहता है, सर I think आप मुझे कोई गलत पर्सन समझ रहे हैं, मैं तो एक ऑर्डिनरी पर्सन हूँ, ना कि कोई यंग मास्टर। तो बटलर कहता है, हमें कोई मिस्टेक नहीं हुई, पास्ट में आपके फादर को कुछ एनिमीज ने किडनैप कर लिया था, इसीलिए उन्होंने मुझे आपको एक गरीब फैमिली में छोड़ने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने आपके साथ एक लॉकेट छोड़ा था। फिर बटलर जियांग उसे ऐसा ही नेकलेस निकाल कर देता है। वो नेकलेस यूफेन के नेकलेस से मैच कर रहा था और उससे कनेक्ट भी हो जाता है। यूफेन शॉक्ड होकर बोला, क्या मैं सच में यंग मास्टर हूँ? तभी सब लोग उसके सामने घुटनों पर बैठ जाते हैं। तो यूफेन उन्हें उठाते हुए कहता है, मैं इस बात पर यकीन तो कर पा रहा हूँ, लेकिन मैं आप लोगों को जानता भी नहीं। बटलर कहता है, आप इस बात की फिक्र ना करें, मैंने पहले ही सब कुछ प्रिपेयर करवा दिया है। ये मेरी डॉटर है लीजुई, जो अब्रॉड से स्टडी करके वापस आई है। ये आज से आपकी पर्सनल असिस्टेंट होगी और आपकी सारी डिफिकल्टीज को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करेगी। फिर लीजुई उसके साथ हैंडशेक करती है तो यूफेन थोड़ा सा हाथ टच करके हटा लेता है। फिर बटलर कहता है, बॉस ने आपके लिए ग्रैंड वेडिंग भी ऑर्गेनाइज की है, इसीलिए हम आपको तियान ग्रुप में वापस ले जाकर चेयरमैन बनाना चाहते हैं। तीन दिन बाद हम आपकी असली आइडेंटिटी रिवील करेंगे और साथ ही आपकी वेडिंग को भी सेलिब्रेट करेंगे। यूफेन शॉक्ड होकर बोला, आप तियान ग्रुप की बात कर रहे हैं जो एक मल्टीनेशनल कंपनी है और मैं उसका चेयरमैन, और आपने ये भी कहा कि आप मेरे लिए वेडिंग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। इस पर बटलर कहता है, हाँ, और मैंने पर्सनली जाकर मिस किंग किंग को भी इनविटेशन लेटर दे दिया है। यूफेन बोला, हमारी एंगेजमेंट कैंसिल हो गई थी। इस पर बटलर कहता है, तो क्या आप चाहते हैं कि मैं इनविटेशन वापस लेकर आऊँ? यूफेन बोला, नहीं, उन्हें ये पार्टी अटेंड करने दो। उसे हमेशा से ये बात पसंद नहीं थी कि मैं एक गरीब फैमिली में पैदा हुआ हूँ और उसने कहा कि मैं उससे शादी करने के लायक नहीं, तो अब मैं भी उसका रिएक्शन देखना चाहता हूँ। By the way mister Jiang, क्या आप सू फैमिली को जानते हैं? तो बटलर कहता है, मैं ज्यादा तो नहीं जानता, लेकिन इतना पता है कि उनका बिजनेस अभी अच्छा नहीं चल रहा और वो अपने लिए पार्टनर्स ढूंढ रहे हैं।
ताकि बिजनेस क्राइसिस को कम कर सके। इस पर यूफेन बोला, तो क्या मैं तियान ग्रुप को यूज करके उनकी हेल्प कर सकता हूँ? बटलर कहता है, हाँ, मैं अभी उन्हें पंद्रह करोड़ डॉलर्स का ऑफर भेज दूंगा। यूफेन इसके लिए thanks कहता है और उससे बोला, और मैं चाहता हूँ कि आप उनके लिए गिफ्ट भी प्रिपेयर करें, मुझे उस सू फैमिली को देना है। फिर वो अपने मन में कहता है, सुयू मेरा साथ देने के लिए thanks, तुमने मुझ पर तब यकीन किया जब मेरे पास कुछ नहीं था। अगले सीन में यूफेन अपने असिस्टेंट के साथ सुयू के घर पर जाता है तो लीजुई उससे कहती है, क्या मैं भी आपके साथ अंदर चलूं? यूफेन कहता है, नहीं, ये मैं खुद कर लूंगा। फिर येजुई उसे सू फैमिली के लिए लाया हुआ गिफ्ट देकर कहती है, इसमें हजारों साल पुराना स्नो माउंटेन है जो बहुत एक्सपेंसिव है और ये वर्ल्ड में सिर्फ एक ही है। यूफेन उसे thanks कहकर अंदर चला जाता है। जब वो अंदर जाता है तो सुयू के मॉम डैड उसे देखकर खुश नहीं होते। फिर वहाँ जाकर वो उन्हें अपना लाया हुआ गिफ्ट देता है, लेकिन उसकी मॉम उसे फेंक कर बोली, तुम मेरी बेटी से शादी करने के बाद ये ट्रैश लेकर आए हो? तो यूचेन कहता है, ये हजारों साल पुराना स्नो माउंटेन है। तभी वहाँ पर ली फैमिली का यंग मास्टर मिस्टर ली आता है, जो उससे बोला, स्नो माउंटेन इस दुनिया में सिर्फ एक है जो काफी साल पहले ही यू फैमिली ने खरीद लिया था। फेक गिफ्ट भेजने से पहले एक बार इन्वेस्टिगेशन तो कर लिया करो। यूफेन बोला, तुमसे किसने कहा कि ये फेक है? मिस्टर ली कहता है, तो क्या तुम ये कहना चाहते हो कि इसे तुम्हें यू फैमिली ने दिया है? यूफेन कहता है, हाँ। फिर मिस्टर ली कहने लगा, तुम एक गरीब लड़के हो, तुम ये कहने की सोच भी कैसे सकते हो कि स्नो माउंटेन रियल है और इसे तुम्हें यू फैमिली ने दिया है? अगर ये रियल है तो चलो इसका टेस्ट कर लेते हैं। कहा जाता है कि स्नो माउंटेन हजारों साल पुराना है और इसे एक लाल डोरी से बांध कर रखा गया है और इस लाल डोरी को खोलते ही ये स्नो माउंटेन डिसअपियर हो जाएगा। यूफेन उसे रोकते हुए बोला, अगर तुमने इस लाल डोरी को खोला तो ये डिसअपियर हो जाएगा, क्या तुम इसे अफोर्ड कर पाओगे? तो मिस्टर ली कहता है, ऑफ कोर्स मैं इसे अफोर्ड कर सकता हूँ क्योंकि ये फेक है। यूफेन बोला, ठीक है फिर रिग्रेट मत करना। ये सुनकर वो उस डोर को खोलने लगता है। तभी सुयू उसे रोक कर कहती है, इस स्नो माउंटेन को मैंने खरीदा है और इसीलिए ये रियल है। ये सुनकर मिस्टर ली बोला, तुम इसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों ले रही हो? यूफेन, तुमने अपनी ट्रिक्स में सुयू को भी शामिल कर लिया। तभी यूफेन सुयू से कहता है, सुयू प्लीज इसे एक बार ओपन करने दो और मेरा यकीन करो। इसके बाद वो उस डोर को खोल देता है, जिसकी वजह से वो स्नो माउंटेन उसके हाथ से डिसअपियर हो जाता है और ये देखकर सभी लोग शॉक्ड हो जाते हैं। लेकिन फिर मिस्टर ली उसका मजाक बनाते हुए बोला, तुम्हें क्या लगता है कि तुम अपनी ट्रिक्स यूज करके मैं बेवकूफ बना सकते हो? तुमने जरूर कोई बैकअप प्लान बना रखा था। इस स्नो माउंटेन को तुमने कोई और ट्रिक यूज करके गायब किया, लेकिन तुम्हारी ये ट्रिक्स यहाँ काम नहीं करेंगी। खैर आज मैं यहाँ सू फैमिली की बिजनेस क्राइसिस में हेल्प करने आया हूँ। मिस्टर शू, क्या आपको पता है कि तियान ग्रुप की ओनरशिप चेंज हो गई है? ये कहकर वो उन्हें चौदह करोड़ डॉलर्स का कॉन्ट्रैक्ट दिखाता है और उनसे कहता है, ये आपके लिए यू फैमिली के यंग मास्टर ने भेजे हैं। तीन दिन बाद वो एक पार्टी भी ऑर्गेनाइज करने वाले हैं। मेरे फादर की मिस्टर तियान के साथ काफी अच्छी रिलेशनशिप है। फिर मिस्टर शू से thanks कहते हैं। इसके बाद मिस्टर ली यूफेन से बोला, तुम क्यों हंस रहे हो? मेरा गिफ्ट तुम्हारे दिए हुए गिफ्ट से हजार गुना बेटर है। तभी लूफेन बोला, मैं तुम पर हंस रहा हूँ क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट यहाँ मेरी गाइडेंस की वजह से आया है और इसका तुम्हारे साथ कोई लेना देना नहीं। मिस्टर ली बोला, तुम्हारी गाइडेंस? तुम क्या अपने आप को तियान ग्रुप का चेयरमैन समझते हो? तो यूफेन कहता है, हाँ। ये सुनकर सुयू उससे बोली, यूफेन ये कोई मजाक की बात नहीं है। तो यूफेन कहता है, मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं सच में यू फैमिली का यंग मास्टर हूँ और मैं ये प्रूव कर दूंगा कि मैं झूठ नहीं बोल रहा। ये कहकर वो बटलर जियांग के पास कॉल करता है और उससे तीन मिनट के अंदर सू फैमिली में आने के लिए कहता है। तभी ली मिस्टर सू से कहता है, अगर ये ऐसे ही यू फैमिली का यंग मास्टर होने का प्रिटेंड करता रहा तो इसकी वजह से आप भी प्रॉब्लम में आ सकते हैं। ये सुनकर मिस्टर शू उस पर बहुत ज्यादा चिल्लाने लगते हैं और उसे पीटने भी वाले थे। तभी शुई यूफेन से कहती है, तुम जल्दी से यहाँ से चले जाओ, वरना डैड तुम पर और गुस्सा करेंगे। ये सुनकर यूफैन कहता है, ठीक है, कल पार्टी में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ये कहकर वो गुस्से में वहाँ से चला जाता है। फिर उसके डैड उस पर एक फ्लावर पॉट फेंकने वाले थे, लेकिन शुई उन्हें रोक लेती है। फिर उसके डैड बोले, शुई मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि तुम जल्द से जल्द उससे डिवोर्स ले लो, क्योंकि मैं तुम्हारी इस मैरिज को एक्सेप्ट नहीं कर सकता। शुई कहती है, डैड मैं उसे कभी नहीं छोड़ूंगी। तभी वहाँ पर बटलर जियांग के आने की अनाउंसमेंट होती है। ये सुनकर शुई की मॉम कहती है, बटलर जियांग हमारे घर क्यों आए हैं? क्या यूफेन सच में यू फैमिली का यंग मास्टर है? तो मिस्टर शू कहने लगे, क्या तुम्हारा दिमाग खराब है? उस पुअर लड़के की वजह से बटलर जियांग हमारे घर आएंगे? ऑफ कोर्स वो यहाँ मिस्टर ली की वजह से आए हैं। आफ्टर ऑल ली फैमिली का यू फैमिली के साथ बहुत अच्छे कनेक्शन है। तभी बटलर जियांग वहाँ आता है तो ली उससे बताता है कि मैं ली फैमिली का यंग मास्टर हूँ और फिर उससे बोला, कल तियान ग्रुप एक पार्टी ऑर्गेनाइज कर रहा है, तो मुझे आपसे एक फेवर चाहिए था, क्या शू फैमिली भी वो पार्टी अटेंड कर सकती है? तो बटलर जियांग इसके लिए हाँ कह देता है। फिर अपने मन में बोला, अब यंग मास्टर यहाँ नहीं है तो मुझे भी यहाँ नहीं रुकना चाहिए। ये सोचकर वो वहाँ से वापस चला जाता है। फिर मिस्टर शू ली को thanks कहते हैं तो ली कहने लगा, आपको thanks कहने की कोई जरूरत नहीं है, आफ्टर ऑल हमारी फैमिलीज के बीच काफी अच्छा रिलेशनशिप है और मैं सुयू से काफी टाइम से प्यार करता हूँ, तो ये छोटा सा फेवर तो कुछ भी नहीं था। खैर कल बटलर जियांग मुझे यू फैमिली के यंग मास्टर से इंट्रोड्यूस करवाने वाले हैं, जो इस वर्ल्ड का रिचेस्ट मैन है। फिर शुई की मॉम बोली, तुम फिक्र मत करो, मैं उस यूफैन को जल्द से जल्द हमारी फैमिली से निकाल दूंगी। ये सुनकर सुयू कहने लगी, मॉम मैं और यूफैन एक दूसरे से प्यार करते हैं। तो उसकी मॉम बोली, लेकिन शादी के लिए दोनों फैमिलीज का स्टेटस सेम होना चाहिए। ये सुनकर सुयू गुस्से में घर छोड़कर चली जाती है। अगले सीन में यीजू यूफैन को लेकर एक शॉपिंग सेंटर में आई होती है और उससे कहती है, ये तियान ग्रुप का पर्सनल शॉपिंग सेंटर है, आपको आज रात की पार्टी के लिए जो भी चाहिए वो आप यहाँ से खरीद सकते हैं। मुझे यहाँ की मैनेजर से कुछ बात करने जाना है, आप शॉपिंग कीजिए, मैं जल्दी वापस आऊंगी। ये कहकर लीजुई चली जाती है। उसके बाद वहाँ किंग किंग और उसकी फैमिली आ जाती है। किंग किंग का भाई उससे बोला, तुम्हारे जैसे कचरे को इस लग्जरी स्टोर में आना किसने अलाउ किया? कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम शो ऑफ करके मेरी सिस्टर को वापस पाना चाहते हो? फिर किंग किंग कहती है, यूफेन अब हम कभी साथ नहीं हो सकते, इसीलिए प्लीज मेरी आंखों के सामने दोबारा मत आना। इस पर यूफेन बोला, तुम अपने आप को समझती क्या हो? तभी किंग किंग का भाई कहता है, ये एक लग्जरी स्टोर है, अगर तुम अपनी पूरी बॉडी सेल कर दो तब भी यहाँ से कुछ नहीं खरीद सकते। तो यूफेन कहता है, मैं चाहूँ तो यहाँ से सब कुछ खरीद सकता हूँ। तो किंग किंग का भाई बोला, लगता है तुम शो ऑफ कर रहे हो, लेकिन अब अगर तुम रिच पर्सन में बन जाओ तब भी मेरी बहन से शादी नहीं कर सकते। खैर तुमसे बात करने का कोई फायदा नहीं, ये जगह तुम्हारे लिए नहीं है। फिर वो गार्ड्स को बुलाकर उसे वहाँ से बाहर निकालने के लिए कहता है, लेकिन तभी लीजुई वहाँ आकर बोली, मैं भी देखती हूँ किसमें हिम्मत है मास्टर को यहाँ से बाहर निकालने की। ये सुनकर किंग किंग का भाई बोला, क्या कहा तुमने? तुमने इसे मास्टर कहा? फिर किंग किंग कहने लगी, लगता है तुमने अपने गेम में शामिल करने के लिए एक एक्ट्रेस भी हायर कर ली। तुम्हें क्या लगता है कि तुम एक रिच पर्सन होने का दिखावा करके मुझे रिग्रेट फील करवाओगे? लेकिन ये अब कभी पॉसिबल नहीं है। फिर उसका भाई कहने लगा, वैसे तुमने ये जो एक्ट्रेस हायर की है वो काफी सुंदर है, क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनना चाहोगी? क्योंकि मेरी सैलरी इससे कई गुना ज्यादा है। लेकिन तभी लीजी उसे किक मार देती है। तभी किंग किंग की मॉम वहाँ पर स्टोर मैनेजर को बुला लेती है और उन दोनों को वहाँ से बाहर निकालने के लिए कहती है। मैनेजर को कुछ समझ नहीं आ रहा था। तभी उसकी मॉम कहती है, तुम जानते नहीं कि मैं कौन हूँ, मेरी बेटी की शादी यू फैमिली के यंग मास्टर से होने वाली है। ये सुनकर मैनेजर उन दोनों को वहाँ से बाहर जाने के लिए कह देता है। तो लीजुई मैनेजर से बोली, तुम बिना कोई रीजन पूछे उनकी बात क्यों मान रहे हो? तो मैनेजर कहता है, क्योंकि उनका स्टेटस हाई है, अगर तुम्हारी गलती ना भी हो तब भी तुम्हें उनसे माफी मांगनी होगी। तभी लीजुई वहाँ के जनरल मैनेजर को कॉल करती है और उससे बोली, तीन मिनट के अंदर यहाँ आओ वरना तुम अपनी जॉब खो दोगे। तभी मैनेजर कहता है, हमारे जनरल मैनेजर को तुम्हारे जैसे फालतू लोगों से बात करने का टाइम नहीं है, वो यहाँ सिर्फ वीआईपी लोगों का welcome करने आते हैं। अब तुम लोग यहाँ से जा रहे हो या फिर मैं किसी को भेजू तुम्हारी टांग तोड़ने के लिए। तभी वहाँ का डायरेक्टर आकर कहता है, मैं भी देखूँ किसमें हिम्मत है ऐसा करने की। इस पर मैनेजर बोला, डायरेक्टर आप यहाँ? मैं तो बस इन दोनों लोगों को बाहर निकाल रहा था जो यहाँ ट्रबल कर रहे थे। ये सुनकर डायरेक्टर उसे एक थप्पड़ मारता है और फिर यूफेन से सॉरी बोलता है। तभी लीजुई उससे कहती है, तुम्हारे स्टाफ मास्टर को यहाँ से बाहर निकालना चाहता था। तो डायरेक्टर कहता है, उसके लिए मैं आपसे माफी मांगता हूँ, ये लोग आपको जरूर एक्सप्लेनेशन देंगे। फिर वो मैनेजर से भी माफी मांगने के लिए कहता है, लेकिन मैनेजर बोला, मैं इस पुअर लड़के से क्यों माफी मांगू, इन्होंने यू फैमिली की यंग मास्टर की होने वाली वाइफ को परेशान किया है। तभी डायरेक्टर कहता है, मैं तुम्हें लास्ट चांस देता हूँ, माफी मांगो वरना मैं तुम्हें फायर कर दूंगा। तभी किंग किंग कहने लगी, ये तियान ग्रुप का पर्सनल शॉपिंग सेंटर है, तियान ग्रुप के सीईओ की होने वाली वाइफ तुम्हारे सामने खड़ी है, तो तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी बात ना मानने की। तो लीजुई उससे कहती है, क्या तुम्हें लगता है कि तुम यू फैमिली के यंग मास्टर की वाइफ बनने के लायक हो? तो किंग किंग कहती है, तुम मानो या ना मानो, आज रात की सेलिब्रिटी पार्टी के बाद सब जान जाएंगे, क्योंकि वहाँ मेरी और यू फैमिली के यंग मास्टर की ग्रैंड वेडिंग होने वाली है। इस पर लीजुई कहती है, मैं भी आज रात का बहुत बेसब्री से इंतजार कर रही हूँ, लेकिन फिलहाल के लिए तुम्हें यहाँ से जाना होगा। इसके बाद गार्ड उन तीनों को पकड़कर वहाँ से बाहर निकाल देते हैं। फिर डायरेक्टर बोला, हमारी वजह से आप अनकंफर्टेबल हुए, उसके लिए सॉरी। अगले सीन में किंग किंग का भाई बहुत गुस्से में होता है और वो उनसे कहता है, आखिर वो लड़की कौन थी जो डायरेक्टर को ऑर्डर दे रही थी, हो सकता है वो कोई फेमस वुमेन हो। तो उसकी मॉम बोली, उसने जरूर डायरेक्टर को सेड्यूस कर रखा होगा। तभी वो देखते हैं कि डायरेक्टर यीजुई को बाहर छोड़ने के लिए आया था, जिसकी वजह से उनका शक यकीन में बदल जाता है। फिर उसकी मॉम बोली, वो सच में एक वर्थलेस लड़की है, ना कि मेरी बेटी की तरह जिसे खुद मिस्टर यू लाइक करते हैं। फिर उसका भाई बोला, लेकिन हम इन दोनों से रिवेंज जरूर लेंगे, उनकी हिम्मत कैसी हुई हमें यहाँ से बाहर निकालने की। तो किंग किंग कहती है, आज रात को जब सेलिब्रिटी पार्टी एंड होगी तब तक मैं मिसेज यू बन चुकी होंगी और उसके बाद मैं उसे घुटनों पर बैठकर माफी मांगने के लिए कहूंगी। तो उसका भाई बोला, उस लड़की की बातों से तो ऐसा लग रहा था कि वो भी सेलिब्रिटी पार्टी अटेंड करने वाली है, तो हम उसे सबके सामने घुटनों पर बैठकर माफी मंगवाएंगे। खैर यूफेन उस पार्टी में आने के लायक नहीं है, वरना हम उसको भी सबके सामने एम्बेरस करते। इसके बाद हमें सेलिब्रिटी पार्टी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर किंग किंग अपनी फैमिली के साथ आई हुई थी और वो तीनों पहली बार इतनी बड़ी पार्टी में आकर बहुत खुश थे। तभी वो वहाँ पर यूफेन को देखते हैं, जिसे देखकर कियान उससे कहने लगी, तुम अभी भी मुझे फॉलो कर रहे हो, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि आज मैं मिसेज यू बनने वाली हूँ और उसके बाद तुम्हें अपने घुटनों पर बैठकर मुझसे माफी मांगनी होगी। I know तुम बहुत गुस्सा हो, लेकिन यही सच है, तुम कीचड़ में पैदा हुए हो जो कभी भी रिच नहीं बन सकते। उसकी ये सब बातें सुनकर यूफेन बोला, किंग पहले मैं पूरी तरह से अंधा हो गया था जो तीन साल तक तुम्हें लाइक करता रहा। किंग किंग बोली, अगर दस साल भी लाइक कर लेते तो क्या होता, प्यार तो एक फूड की तरह होता है, मेरे पास तुमसे भी बेटर चॉइस है, तो फिर मैं तुम्हारे साथ सफर क्यों करूंगी। ये सुनकर वो उसे एक स्लैप मार देता है और उससे बोला, मुझे कुछ बोलने से पहले तुम अपना स्टेटस देखो, तुम्हें क्या लगता है कि तुम मिसेज यू बनने के लायक हो? तो किंग किंग कहती है, हाँ मुझे खुद यू फैमिली ने चूज किया है, आज की पार्टी बटलर जियांग ने ऑर्गेनाइज की है और वो खुद मेरी और यंग मास्टर के एंगेजमेंट को अनाउंस करेंगे। अब बस तुम देखते जाओ मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। इस पर यूफेन बोला, मैं भी बेसब्री से सच सामने आने का इंतजार कर रहा हूँ। उसके बाद तुम्हारे पास पेन और रिग्रेट के अलावा कुछ नहीं बचेगा। इसके बाद वहाँ पर मिस्टर ली भी आ जाता है और वो भी उनके साथ यूफेन की इंसल्ट करने लगता है। इसके बाद हम लीजुई को देखते हैं जिसकी उस पार्टी में एंट्री हो रही थी। दूसरी तरफ सभी लोग यूफेन से बहस कर रहे थे। तभी यूफेन सुयू का हाथ पकड़कर सबके सामने जाता है और उनसे कहता है, मैं ही यू फैमिली का यंग मास्टर हूँ। ये सुनकर सुयू के डैड उससे कहते हैं, सुयू जल्दी से वापस आ जाओ, क्या तुम भी इसके साथ मिलकर शू फैमिली को डिस्ट्रॉय कराना चाहती हो? फिर ली उससे बोला, सुयू तुम साफ साफ देख सकती हो कि झूठ बोल रहा है, अगर तुमने इसकी हेल्प की तो ये सू फैमिली के लिए अच्छा नहीं होगा। फिर सभी लोग कहने लगे, लगता है ये ऐसे नहीं मानेगा, इसके पैर तोड़कर इसे यहाँ से बाहर निकालना पड़ेगा। ये सुनकर यूफेन बोला, मैं भी देखता हूँ किसमें मुझे टच करने की हिम्मत है। तभी ली उससे बोला, यूफेन तुमने बहुत एक्टिंग कर ली, क्या तुम सच में अपने आप को यंग मास्टर समझने लगे हो? फिर सभी लोग उससे घुटनों पर बैठकर माफी मांगने के लिए कहते हैं। तभी लीजुई वहाँ आकर कहती है, तुम जिसे घुटनों पर बैठकर माफी मांगने के लिए कह रहे हो, तुम जानते भी हो वो कौन है? ये कहकर वो यूफेन के पास जाती है। तभी किंग किंग का भाई बोला, ये तियान ग्रुप के शॉपिंग सेंटर के डायरेक्टर की मिस्ट्रेस है, वो इसे फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहा है। वो खुद तो इस पार्टी में नहीं आ सका लेकिन उसने इसे भेज दिया। इस पर लीजुई कहती है, किसी और के बारे में बोलने से पहले तुम अपना स्टेटस देखो। तभी ली कहने लगा, मैं ली फैमिली का यंग मास्टर हूँ और यू फैमिली ने हमसे प्रॉमिस किया है कि वो हमें सपोर्ट करेंगे। ये सुनकर यूफेन बोला, अब मैं तुम्हें क्लियर करना चाहता हूँ कि मैं ली फैमिली को सपोर्ट नहीं करूंगा और अगर फ्यूचर में भी तुमने इसी तरह रूड बिहेव किया तो मैं ली फैमिली को डिस्ट्रॉय भी कर सकता हूँ। ये सुनकर ली कहने लगा, क्या तुम सच में अपने आप को यंग मास्टर यू समझने लगे हो जो तुम मेरी फैमिली को बैंकरप्ट करवाओगे? तभी यूफेन अपने असिस्टेंट से कहता है, बटलर जियांग को इन्फॉर्म करो कि वो ली के डैड को यहाँ बुलाएं, वरना हम ली फैमिली को डिस्ट्रॉय कर देंगे। ये सुनकर लीजुई अपने डैड के पास कॉल करके बोली, डैड ली ग्रुप के चेयरमैन से कहो कि वो अभी के अभी इस पार्टी में आए। ये सुनकर बटलर जियांग ली फैमिली के चेयरमैन के पास कॉल करता है और उससे कहता है कि यंग मास्टर ने इमीडिएटली आपको मिलने के लिए बुलाया है। तो चेयरमैन ली इसके लिए हाँ कह देते हैं। वहीं दूसरी ओर यूफेन ली से बोला, अब तुम्हारे डैड यहाँ आने वाले हैं, उनके सामने ही तुम्हें अपनी गलती एक्सेप्ट करके मुझसे माफी मांगनी होगी। लेकिन वहाँ कोई भी उसकी बातों पर यकीन नहीं कर रहा था, यहाँ तक कि वो लोग बार बार उसकी इंसल्ट किए जा रहे थे। और तभी वहाँ पर चेयरमैन ली आ जाते हैं। सब लोग ये देखकर शॉक्ड हो जाते हैं कि यूफेन ने उन्हें कैसे यहाँ बुला लिया। ली उनके पास जाकर बोला, डैड आप यहाँ कैसे आए? तो उसके डैड कहते हैं, मुझे अभी बटलर जियांग की तरफ से कॉल आया था, उन्होंने कहा कि मिस्टर यू मुझसे मिलना चाहते हैं। ये सुनकर वो खुश हो जाता है क्योंकि उसे लगा कि मिस्टर यू ने उन्हें वहाँ कॉपरेशन के लिए बुलाया होगा। तो वो अपने डैड से कहने लगा, मिस्टर यू अभी तक आए नहीं है, लेकिन आज मैं उनकी अटेंशन पाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। ये कहकर वो अपने डैड को यूफेन के पास ले जाता है और बताता है कि यंग मास्टर होने का प्रिटेंड कर रहा है और धमकी दे रहा है कि हमारी फैमिली को डिस्ट्रॉय करवा देगा। फिर वो यूफेन से कहता है, तुमने कहा था ना कि तुम मेरे डैड के सामने मुझसे माफी मंगवाओगे, लो मेरे डैड आ चुके हैं, अब तुम्हारा क्या प्लान है, क्या तुम अपनी मिस्ट्रेस की हेल्प लोगे? ये सुनकर लीजुई गुस्से में कहती है, तुम जानते भी हो मैं कौन हूँ? इस पर ली कहता है, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि तुम कौन हो, लेकिन तुम हो तो एक मिस्ट्रेस ही। तभी ली के डैड उसे एक स्लैप मार देते हैं और फिर लीजुई से बोले, प्लीज मेरे बेटे को माफ कर देना, इसने आपको पहचाना नहीं। तभी ली उनसे बोला, डैड आप एक मिस्ट्रेस से माफी क्यों मांग रहे हैं? तभी उसके डैड उसे एक और स्लैप मारते हैं और फिर उससे माफी मांगने के लिए कहते हैं। सब लोग ये जानकर शॉक्ड हो जाते हैं कि वो सच में बटलर जियांग की बेटी है। इसके बाद लीजुई कहने लगी, तुम्हारे बेटे ने कई बार मेरी डिसरिस्पेक्ट की है और इसकी वजह से मैं ली और तियान फैमिली के बीच सारे कॉपरेशन खत्म कर रही हूँ। तभी चेयरमैन ली माफी मांगते हुए बोले, हमने आपको ऑफेंड किया उसके लिए सॉरी, मैं अभी आपको इससे माफी मांगने के लिए कहता हूँ। लेकिन लीजुई कहती है कि अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर चेयरमैन ली कहने लगे, मुझे यहाँ खुद बटलर जियांग ने बुलाया है ताकि हम यंग मास्टर का पर्सनली welcome कर सकें। अगर तुमने कोई मिस्टेक की तो क्या तुम्हें डर नहीं कि तुम्हारे डैड तुम्हें डांटेंगे? वैसे भी ये यू फैमिली है, तुम सिर्फ उनकी एम्प्लॉय हो। इसके बाद हमें बटलर जियांग को दिखाया जाता है जो उसी पार्टी में आ रहे होते हैं। वहीं दूसरी ओर लीजुई सबको बताती है कि you fan he you family का यंग मास्टर है और वही तियान ग्रुप का होने वाला चेयरमैन। ये सुनकर सभी लोग शॉक्ड हो जाते हैं। तभी चेयरमैन ली कहते हैं, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम इस लड़के को कवर करने के लिए अपनी पावर का यूज करोगी। अगर आज तुमने कोई एविडेंस देकर अपनी आइडेंटिटी प्रूव नहीं की तो मैं ये समझूंगा कि तुम यू फैमिली के अगेंस्ट जा रही हो। अगर तुम बटलर जियांग की बेटी नहीं हुई तो तुम्हें आज बहुत सफर करना पड़ेगा। तभी वहाँ पर बटलर जियांग के आने की अनाउंसमेंट होती है। तो चेयरमैन ली उनके पास जाकर कहते हैं, बटलर जियांग अच्छा हुआ कि आप टाइम पर आ गए। आज की सेलिब्रिटी पार्टी में एक लड़का यहाँ आकर सीन क्रिएट कर रहा है। फिर वो उन्हें अंदर ले जाते हैं और ली उन्हें बताता है कि ये लड़का यू फैमिली का यंग मास्टर होने का प्रिटेंड कर रहा है। इसने पता नहीं क्या कहकर आपकी बेटी को भी अपने जाल में फंसा लिया है और वो भी अब इसे ही सपोर्ट कर रही है। इसने मुझे धमकी भी दी कि ये ली फैमिली को डिस्ट्रॉय कर देगा। तभी सुयू बटलर जियांग से बोली, आज जो भी हुआ उस सब में मेरी गलती है, प्लीज आप you fan को माफ कर देना। मैं सू फैमिली की डॉटर होने के नाते ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार हूँ। ये कहकर वो अपने घुटनों पर बैठने वाली थी, लेकिन यूफैन उसे रोक देता है। तभी बटलर जियांग यूफैन के सामने बैठकर बोला, यंग मास्टर प्लीज मुझे माफ कर देना, आज जो भी हुआ उस सब में मेरी गलती है और मैं आपको जरूर एक्सप्लेनेशन दूंगा। फिर वो सभी लोगों से बोला, आज जिसने भी यंग मास्टर की डिसरिस्पेक्ट की है वो सामने आओ। इस पर चेयरमैन ली बोले, बटलर जियांग ये आप क्या कह रहे हैं, वो यंग मास्टर कैसे हो सकता है? तो बटलर जियांग बोले, क्या आपको मुझ पर शक है? तभी चेयरमैन ली अपने बेटे को थप्पड़ मारते हैं और उससे गुस्से में बोले, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। यंग मास्टर खुद हमारी आंखों के सामने खड़े थे, क्या तुम अंधे हो गए थे? तुम्हारी वजह से आज ली फैमिली बर्बाद होने वाली है। ये कहकर वो उसे एक किक मार देते हैं और फिर यूफैन के पैरों में गिरकर बोले, मेरे बेटे ने आपको ऑफेंड किया, उसके लिए मैं आपसे माफी चाहता हूँ। ली फैमिली पूरी तरह से आप पर डिपेंड करती है, प्लीज हमें माफ कर देना। इस पर यूफैन कहता है, मैंने आपको इसलिए बुलाया था ताकि आप अपने बेटे को उसकी मिस्टेक रियलाइज करवा सके, लेकिन आप भी उसी के जैसे हैं और अब बहुत देर हो चुकी है। ये कहकर वो ली फैमिली को डिस्ट्रॉय करवा देता है, जिसकी वजह से चेयरमैन ली की हालत खराब हो जाती है। वहीं दूसरी ओर किंग किंग की फैमिली वाले अब उससे बहुत डर रहे थे और फिर यूफेन किंग किंग से कहता है, अब पहले तुम अपना स्टेटस देखो और बताओ कि क्या तुम मेरी वाइफ बनने के लायक हो। इस पर किंग किंग कहती है, नहीं ये इम्पॉसिबल है, ये पुअर लड़का यू फैमिली का यंग मास्टर हो ही नहीं सकता। ओ अब मुझे समझ आया, बटलर जियांग को अपनी बेटी के लिए गिल्टी फील हो रहा होगा, इसीलिए उन्होंने झूठ बोला कि यू फैमिली का यंग मास्टर है, लेकिन ये बस एक यूजलेस पर्सन है। तभी लीजुई आकर उसे एक स्लैप मार देती है और उससे कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसी है यंग मास्टर को यूजलेस कहने की, क्या तुम अपने आप को उसके लायक समझती हो? ये सुनकर वो यूफैन से बोली, यूफैन तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम यू फैमिली के यंग मास्टर बनने वाले हो? अगर तुमने मुझे पहले बताया होता तो हमने कब की शादी कर ली होती। खैर अभी भी देर नहीं हुई।
चलो हम अभी शादी कर लेते हैं। यूफेन गुस्से में बोला, तुम इसके लायक नहीं हो। तो किंग किंग कहने लगी, यूफेन तुम कितने हार्टलेस पर्सन हो, मैं तीन साल तक तुम्हारे साथ रही और अब तुम रिच बन गए तो मुझे छोड़ रहे हो। इस पर यूफेन बोला, मैं हार्टलेस हूँ, ये किसने कहा था कि उसे एक लग्जरी लाइफ चाहिए? ये किसने कहा था कि मैं उसके लायक नहीं हूँ और उसके पास मुझसे भी ज्यादा बेटर चॉइस है? इस पर किंग किंग कहती है, यूफेन मैं गलत थी, चलो सब कुछ शुरू से स्टार्ट करते हैं, मैं तुमसे सच में बहुत प्यार करती हूँ। तो यूफेन उसे धक्का मारकर बोला, तुम सिर्फ पैसों से प्यार करती हो, जब मेरे पास पैसे नहीं थे तब तुम मेरी वाइफ नहीं बनना चाहती थी, तो फिर अब मैं तुमसे शादी क्यों करूँ? इसके बाद वो मिस्टर शू के पास जाकर कहता है, मिस्टर शू पहले मैं कुछ भी नहीं था, क्या अब आप मेरी और शूयू के रिलेशनशिप के बारे में फिर से सोच सकते हैं? इस पर मिस्टर शू बोले, नहीं वो सब मेरी गलती थी। इसके बाद लीजुई यूफेन से बोली, यंग मास्टर मुझे आपसे एक इम्पोर्टेंट बात पर डिस्कस करना है। फिर वो सुयू से वहीं वेट करने के लिए कहकर उसके साथ बाहर चला गया। अगले सीन में लीजुई उसे बताती है कि आज इस पार्टी में दुनिया के टॉप फाइव बिजनेसमैन आने वाले हैं, अगर उन्हें आपकी रियल आइडेंटिटी पता चली तो वो आपसे डील करने के लिए अपनी ट्रिक्स यूज करेंगे, इसीलिए हम आपकी जगह पर किसी और को वहाँ यंग मास्टर बनाकर भेजेंगे। जब एक बार सब कुछ सॉल्व हो जाएगा उसके बाद हम आपकी ट्रू आइडेंटिटी रिवील करेंगे। तो यूफेन इस पर हाँ कह देता है। वही पार्टी में उन लोगों को पता चलता है कि यूफेन सिर्फ एक सब्सटीट्यूट था, असली यंग मास्टर कोई और है। ये सुनकर सभी लोग कहने लगते हैं कि उसने हमें बेवकूफ बनाया, इसे उसकी कीमत चुकानी होगी। अगले सीन में लीजू यूफेन के ऑफिस में जाकर कहती है, हमारी कंपनी एक नया एंटरटेनमेंट स्टोर खोलने जा रही है जिसमें एक सेवन स्टार होटल भी होगी। उसे देखकर यूफेन कहता है, क्या तुमने इसे इस प्रोजेक्ट का इंचार्ज बनाया है? ये तो उस क्लोथिंग स्टोर का डायरेक्टर है ना? इस पर लीजुई कहती है, हाँ, इसका नाम जूमिंग है और इसकी वर्क एबिलिटी एक्सीलेंट है, इसीलिए हमने ये प्रोजेक्ट इसे दिया है। बाय the way मैंने नोटिस किया है कि आप बस से ट्रेवल करते हैं, इसीलिए मैंने आपके लिए एक स्पेशल कार भी ऑर्डर कर दी है जिसमें आपके फिंगरप्रिंट भी रजिस्टर करवा दिए गए हैं। अब बस आप वहां जाकर उसे पिकअप कर लेना। फिर वो उसे एक बैंक कार्ड देते हुए बोली, ये यू फैमिली के यंग मास्टर के लिए है। अगले सीन में वो अपनी कार पिकअप करने के लिए स्टोर में चला जाता है। तभी वहाँ की एक एम्प्लॉय दूसरी लड़की से कहती है, शायद यहाँ कोई कस्टमर आया है, हमें वहाँ जाकर उनका welcome करना चाहिए। तो दूसरी लड़की लिंक कहती है, वो मुझे एक रिच पर्सन नहीं दिख रहा, तो हम वहाँ जाकर टाइम वेस्ट क्यों करें, अगर तुम्हें जाना है तो खुद चली जाओ और फिर मुझे ब्लेम मत करना कि मैंने तुम्हें वार्न नहीं किया, तुम उसका welcome करके एक पैनी भी नहीं कमा पाओगी। ये सुनने के बाद भी वो लड़की उसके पास चली जाती है और उससे बोली, सर क्या आप यहाँ कार खरीदने के लिए आए हैं? आप इनमें से कौन सा मॉडल चूज करेंगे, मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाती हूँ। इस पर यूफेन बोला, क्या तुम्हें डर नहीं कि तुम मुझ पर अपना टाइम वेस्ट कर रही हो? तो वो लड़की कहती है, नहीं, अगर अभी नहीं तो आप फ्यूचर में डेफिनेटली कार अफोर्ड कर पाएंगे, आप अभी बस हमें इतना बता दो कि आपको कौन से मॉडल्स पसंद है। तभी लिंग वहाँ आकर बोली, शायू तुम इस पर अपना टाइम वेस्ट क्यों कर रही हो? इसका जैसा पर्सन कभी एक कार अफोर्ड नहीं कर सकता। तुम्हें पता है ये तियान ग्रुप का स्टोर है और यहाँ की सबसे सस्ती कार भी चार हजार डॉलर्स की है। इस पर यूफेन बोला, और सबसे एक्सपेंसिव कार? तो शाओयू से बताती है कि वो कार चालीस लाख डॉलर्स की है, ये एक सुपर कार है, लेकिन इसे ऑलरेडी किसी ने ऑर्डर कर दिया है। तभी वहाँ पर किंग किंग अपने नए बॉयफ्रेंड शेंग के साथ आती है, वो भी वहाँ पर एक कार खरीदने के लिए आया था और वो यूफेन से कहने लगा, तुम वही लड़के हो ना जिसे किंग किंग ने डंप कर दिया था। फिर किंग किंग उससे बोली, यूफेन तुम यहाँ क्या कर रहे हो, क्या तुम्हें भी यहाँ से एक कार खरीदनी है?
तो लिंग यूफेन से बोली, अगर तुम कार अफोर्ड नहीं कर सकते तो प्लीज यहाँ से चले जाओ और हमारे दूसरे कस्टमर्स का टाइम वेस्ट मत करो। ये सुनकर शाओयू उससे कहती है, हमारे स्टोर का ऐसा कोई रूल नहीं है जो हम उसे कार देखने से रोके। तो लिंग उसे डांटते हुए बोली, शाओयू क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता, मिस्टर शेन यहाँ पर कार खरीदने के लिए आए हैं और ये लड़का उनका मूड खराब कर देगा। फिर लूफेन बोला, किसने कहा कि मैं कार अफोर्ड नहीं कर सकता? इस पर किंग किंग बोली, क्या तुम अपने आप को शेन जितना रिच समझते हो? तुम जरूर यहाँ की सबसे सस्ती कार खरीदने आए हो। फिर शेन कहता है, जरूर ये किसी इलेक्ट्रिक कार की बात कर रहा होगा। फिर किंग किंग कहने लगी, यूफेन तुमने मुझसे कहा था ना कि अगर तुम मुझे सपोर्ट नहीं करते तो आज मैं कुछ भी नहीं होती, लेकिन देखो मुझे तो मिस्टर शेन जैसा वेल्थी बॉयफ्रेंड मिल गया है, तो तुम्हें छोड़ना मेरी लाइफ की सबसे बेस्ट चॉइस थी। इसके बाद शेन सोलह हजार डॉलर्स की एक कार खरीद लेता है। तभी शेन बोला, मुझे भी यही कार खरीदनी है। ये सुनकर शेन कहने लगा, पहली बात तो तुम इसे अफोर्ड नहीं कर सकते और अगर अफोर्ड कर भी लिया तो मैं इस स्टोर का वीआईपी मेंबर हूँ, तो ये कार सिर्फ मेरी होगी। इस पर यूफेन कहता है, मैं इस कार के लिए डबल प्राइस दूंगा। ये सुनकर शाओयू उससे कहती है, ये कार सिर्फ सोलह हजार डॉलर्स की है, आपको इसके लिए बत्तीस हजार डॉलर्स देने की कोई जरूरत नहीं। इस पर लूफेन कहता है, it's okay, मुझे पैसे स्पेंड करना पसंद है। फिर वो शेन से बोला, अगर तुम्हें ये कार चाहिए तो तुम भी इसका प्राइस बढ़ा सकते हो। शेन कहता है, मैं तुम्हारी तरह बेवकूफ नहीं हूँ। यूफेन बोला, क्योंकि तुम्हारे पास इतने पैसे नहीं है। फिर शेन कहता है, तुम भी बस बातें कर रहे हो, पैसे तो तुम्हारे पास भी नहीं है, मैं भी देखता हूँ तुम बत्तीस हजार डॉलर्स कहाँ से लेकर आते हो। तभी यूफेन अपना कार्ड निकालते हुए बोला, इसे स्वाइप करो। ये देखकर शेन बोला, अगर ये कार्ड इनवैलिड हुआ तो मैं तुम्हारी टांग तोड़ दूंगा। फिर शाओयू उस कार्ड को स्वाइप करती है जिससे उन्हें पैसे ट्रांसफर हो जाते हैं। ये देखकर सभी लोग शॉक्ड हो जाते हैं। लेकिन तभी शेन कहने लगा, पता नहीं इसके पास इतने पैसे कहाँ से आए, जरूर इसने लोन लिया होगा। इस पर किंग किंग कहती है, हाँ क्योंकि ये मिस्टर यू का सब्सटीट्यूट बना था तो जरूर इसने शो ऑफ करने के लिए जानबूझकर लोन लिया। यूफेन तुम मुझे वापस पाने के लिए क्या क्या कर सकते हो, लेकिन तुम्हारे जैसा यूजलेस पर्सन मेरे किसी काम का नहीं। फिर शाओयू से कार के पेपर्स लाकर देती है, लेकिन तभी यूफेन उससे बोला, ये कार मैं तुम्हें गिफ्ट कर रहा हूँ। ये सुनते ही लिंग वहाँ आकर कहती है, सर प्लीज आप ये कार मुझे गिफ्ट कर दो, मैं आपकी एक्सक्लूसिव रिसेप्शनिस्ट बन सकती हूँ, यहाँ तक कि मैं वो सब करूंगी जो आप चाहते हैं, मैं तो आपके साथ नाइट स्पेंड भी कर सकती हूँ। ये सुनकर यूफेन बोला, मुझे ऐसे लोगों से सख्त नफरत है जो पैसों के लिए अपनी बॉडी सेल करते हैं। फिर शाओयू कहने लगी, सर ये कार आपने बत्तीस हजार डॉलर्स में खरीदी है, ये बहुत एक्सपेंसिव है इसलिए मैं इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकती। इस पर यूफेन बोला, it's okay, वैसे भी मैं यहाँ कोई कार खरीदने नहीं आया था, मैंने ये कार सिर्फ इन लोगों के फेस पर स्लैप मारने के लिए खरीदी और तुम्हारी वजह से आज मुझे बहुत कंफर्टेबल फील हुआ। I hope कि तुम फ्यूचर में अपना यही एटीट्यूड रखो, ना कि लिंग की तरह जो दूसरों को नीचा दिखाती है। फिर शाओयू बोली, लेकिन सर अगर आप ये कार मुझे दे देंगे तो आप क्या करेंगे? इस पर यूफेन कहता है, मेरे पास अपनी कार है। ये कहकर वो वहाँ की सबसे एक्सपेंसिव कार की तरफ इशारा करता है, जिसे देखकर वो लोग शॉक्ड हो जाते हैं। तभी शैन उससे बोला, तुम कह रहे हो कि वो सुपर कार तुम्हारी है? यूफेन क्या तुम पागल हो गए हो? इस कार की कीमत चालीस मिलियन डॉलर है, अगर तुम अपनी पूरी फैमिली को भी सेल कर दो तब भी इसके लिए पे नहीं कर पाओगे। फिर किंग किंग उससे बोली, शैन की सैलरी दस हजार डॉलर है, लेकिन फिर भी वो इस कार को अफोर्ड नहीं कर सकता और तुम्हें लगता है कि तुम इसे खरीद सकते हो? तो यूफेन कहता है, अगर ये अफोर्ड नहीं कर सकता इसका मतलब ये नहीं कि मैं भी नहीं कर सकता। इस पर शैन कहता है, ये एक लिमिटेड एडिशन कार है और इसको खरीदने वाले की नेटवर्थ सात मिलियन डॉलर से ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन तुम्हारी सैलरी तो सिर्फ पाँच सौ डॉलर है। फिर किंग किंग बोली, ठीक है, अगर आज तुम इस सुपर कार को खरीदने की एबिलिटी रखते हो तो मैं खुद घुटनों पर बैठकर तुमसे माफी मांगूंगी और अपनी गलती एक्सेप्ट करूंगी। ये सुनकर यूफेन कार के पास जाता है। तभी शाओयू वहाँ आकर कहती है, मिस्टर यू प्लीज ऐसा मत कीजिए, इस दुनिया में सिर्फ टेन सुपर कार है और इसमें फिंगरप्रिंट अनलॉकिंग होती है। इस कार के लिए पहले से एक फिंगरप्रिंट रजिस्टर हो चुका है, अगर आप इसमें फेल हो गए तो आप कभी भी एक सुपर कार नहीं खरीद पाएंगे। फिर लिंग वहाँ आकर शाओयू से बोली, शाओयू ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, आज अगर इस कार को कुछ हुआ तो उसके लिए तुम रिस्पॉन्सिबल रहोगी। इस पर शाओयू कहती है, मुझे इस बात की फिक्र नहीं है, मैं बस ये सोच रही हूँ कि इस कार का ओनर बहुत रिच है, आप इस वजह से ट्रबल में आ सकते हैं। इस पर लूफेन बोला, तुम डरो मत, ये कार मेरी है। इस पर शाओयू बोली, लेकिन इस कार को तो कल एक लड़की ने ऑर्डर किया था, ना कि आपने। ये सुनकर शैन कहने लगा, सुना तुमने, इसे किसी वुमेन ने ऑर्डर किया था, अब ये मत कहना कि वो तुम्हारी मॉम थी। इस पर यूफेन बोला, और अगर ये कार सच में मेरी हुई तो? शैन कहता है, अगर ये कार तुम्हारी हुई तो किंग किंग के साथ मैं भी घुटनों पर बैठकर तुमसे माफी मांगूंगा, लेकिन अगर ये कार तुम्हारी नहीं हुई तो तुम्हें मेरे जूते चाट कर साफ करने होंगे। यूफेन इसके लिए हाँ कह देता है और अपने फिंगरप्रिंट से उस कार को अनलॉक कर देता है। फिर यूफेन वहाँ आकर बोला, मैंने इस कार को अनलॉक कर दिया है, तो अब अपनी प्रॉमिस फुलफिल करने की बारी तुम्हारी है। इस पर शैन बोला, कौन सा प्रॉमिस, ये कार तुम्हारी हो ही नहीं सकती, जरूर तुमने कोई ट्रिक्स यूज की होंगी। फिर किंग किंग कहती है, पहले तुम प्रूव करके दिखाओ कि ये कार तुम्हारी है। तभी वहाँ पर डायरेक्टर जूमिंग आता है, वहाँ आकर वो लिंक को फायर कर देता है और फिर शाओयू से बोला, तुमने आज बहुत अच्छा काम किया, आज से तुम कार डीलरशिप की इंचार्ज हो। शाओयू उन्हें थैंक्स कहती है। तभी शैन डायरेक्टर से बोला, आप इस लड़के को प्रोटेक्ट करने के लिए मुझे ऑफेंड कर रहे हैं, शायद आप ये भूल गए कि मैं यहाँ का वीआईपी कस्टमर हूँ जो हर साल कार खरीदने में मिलियंस डॉलर स्पेंड करता हूँ, और अगर तुमने उसको प्रोटेक्ट करना जारी रखा तो मेरी मेंबरशिप कैंसिल कर दो। किंग किंग उसे रोकने लगती है। तभी शैन बोला, तुम फिक्र मत करो, इनकी इतनी औकात नहीं कि ये मेरी मेंबरशिप कैंसिल करे। लेकिन तभी डायरेक्टर उसके यहाँ से कार्ड लेता है और उसकी मेंबरशिप कैंसिल कर देता है और उससे कहता है, साथ ही मैं इस स्टोर से तुम्हें ब्लैक लिस्ट कर रहा हूँ, आज के बाद तुम दोबारा यहाँ नहीं आ सकते। ये सुनकर शैन गुस्से में कहता है, जूमिंग अब तुम देखो मैं क्या करता हूँ। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगता है, लेकिन तभी डायरेक्टर उसे रोक कर बोला, शायद तुम दोनों भूल गए कि तुमने क्या प्रॉमिस किया था, अब तुम खुद घुटनों पर बैठ रहे हो या फिर मैं किसी से कहकर तुम्हें फोर्स करवाऊं। इसके बाद वो दोनों घुटनों पर बैठ जाते हैं, लेकिन तभी यूफेन बोला, इन्हें जाने दो, मैं इन्हें देखना भी नहीं चाहता। फिर वो दोनों वहाँ से उठकर चले जाते हैं। बाहर आकर शैन कहता है, उस डायरेक्टर ने यूफेन की हेल्प क्यों की, यहाँ तक कि उसने मेरी मेंबरशिप भी कैंसिल कर दी। इस पर किंग किंग कहती है, मुझे लगता है कि डायरेक्टर को भी पता नहीं होगा कि यूफेन सिर्फ एक सब्सटीट्यूट था, इसीलिए उन्होंने उसे प्रोटेक्ट किया, लेकिन जब उन्हें पता चलेगा तो वो डेफिनेटली तुम्हें फिर से मेंबरशिप दे देंगे। इस पर शैन कहता है, हाँ लेकिन मुझे इस यूफेन को सबक सिखाना होगा। वहीं दूसरी ओर यूफेन के पास सुयू का कॉल आता है तो वो शॉक्ड होकर कहता है, क्या मैं अभी के अभी वहाँ आ रहा हूँ। अगले सीन में वो अपनी सुपर कार लेकर सुयू से मिलने के लिए चला गया और उससे बोला, तुम्हें क्या हुआ? मेरे स्कूल ने पुराने स्टूडेंट्स को एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए बुलाया है और मेरा फेई नाम का एक ओल्ड स्कूल मेट है, वो भी वहाँ आने वाला है। वो झाओ फैमिली से बिलोंग करता है और उसके तियान ग्रुप के साथ अच्छे कनेक्शन है। मैं चाहती हूँ कि वो हमारी बिजनेस क्राइसिस में हेल्प करें और मैं तुम्हें भी अपने साथ लेकर जाना चाहती हूँ। अगर हम दोनों ने उसके साथ कोलेब्रेशन कर लिया तो मेरे पेरेंट्स भी तुम्हारे लिए मान जाएंगे। फिर वो दोनों पार्टी के लिए चले जाते हैं। अगले सीन में लीजू यूफेन से कहती है, उनके स्टॉक प्राइस इस वक्त सबसे नीचे गिर चुके हैं, हमारे पास बस पाँच मिनट है उनके स्टॉक्स को खरीदने के लिए।
यूफेन बोला, तो चलो जल्दी से हुआन स्टूडियो चलते हैं। अगले सीन में हुआन स्टूडियो का एक एम्प्लॉय डायरेक्टर को बताता है कि मिस्टर यू हमारी कंपनी को खरीदना चाहते हैं। तभी वहाँ पर लीजुई आती है तो एम्प्लॉय उस पर चिल्लाते हुए बोला, किसकी हिम्मत हुई बिना परमिशन के डायरेक्टर के ऑफिस में आने की? लीजुई कहती है, तियान ग्रुप के प्रेसिडेंट यूफेन की। इसके बाद यूफेन अंदर आता है। उसे देखकर डायरेक्टर बोला, मिस्टर यू आप पर्सनली यहाँ क्यों आए? तो यूफेन कहता है, तुम्हारे स्टूडियो को खरीदने के लिए। फिर वो उसे कॉन्ट्रैक्ट पेपर देते हैं और उससे कहता है, पाँच मिनट के अंदर सभी शेयर होल्डर्स की एक मीटिंग अरेंज करवाओ। तभी डायरेक्टर के पास चेयरमैन का कॉल आता है जो उससे कहता है, हमारे हुआन फिल्म स्टूडियो पर कोई जानबूझकर अटैक कर रहा है, प्लीज आप जल्दी कोई सॉल्यूशन ढूंढो। तभी यूफेन उससे बोला, इसको भी पाँच मिनट के अंदर मीटिंग में आने के लिए कहो। फिर डायरेक्टर उससे मीटिंग में आने के लिए कहता है और साथ में यान को भी लेकर आना। अगले सीन में वो दोनों मीटिंग में पहुंच जाते हैं। तभी यान वहाँ पर लीजुई को देखकर बोली, ये यहाँ क्या कर रही है? तो चेयरमैन उससे बोला, तुम यहाँ से बाहर निकलो क्योंकि ये कॉन्फ्रेंस रूम हुआन फिल्म स्टूडियो का है, तुम्हें यहाँ बैठने का राइट किसने दिया? तभी उसके अंकल उसे एक स्लैप मारते हैं। तो चेयरमैन कहता है, अंकल आपने मुझे हिट क्यों किया? तो अंकल बोले, क्योंकि मैंने हार्डवर्क करके जो करियर बनाया था उसे तुमने बर्बाद कर दिया। हुआन फिल्म स्टूडियो को कोई खरीद रहा है। ये सुनकर चेयरमैन कहता है, किसकी औकात है इस स्टूडियो को खरीदने की? तभी यूफेन कहता है, मेरी। उसे वहाँ देखकर वो दोनों शॉक्ड हो जाते हैं। फिर यूफेन उनसे बोला, चलो मैं अपने आप से तुम्हें इंट्रोड्यूस करवाता हूँ, अब से मैं हुआन फिल्म स्टूडियो का चेयरमैन हूँ। ये सुनकर वो चेयरमैन बोला, ऐसा पॉसिबल नहीं है अंकल, ये बस एक ऑर्डिनरी पर्सन है। तभी उसके अंकल फिर से उसे एक स्लैप मारते हैं। इसके बाद लीजुई क्लैपिंग करती है तो वहाँ पर मिस ली की एंट्री होती है। फिर यूफेन उनसे बोला, मुझे मिस ली के लिए जस्टिस चाहिए। इसके बाद लीजुई सभी को एक फाइल देती है जिसमें चेयरमैन और यान की चैट इन्फॉर्मेशन थी, जिससे साबित हो रहा था कि उन दोनों का काफी टाइम से अफेयर चल रहा है। इसके बाद वहाँ के सभी एम्प्लॉयज यूफेन से माफी मांगते हैं। फिर यूफेन उनके पास जाकर बोला, तुम दोनों का क्या? तब चेयरमैन भी सॉरी बोल देता है। इसके बाद वो यान से बोला, अब तुम्हारी बारी है। फिर लीजुई उससे कहती है, तुम्हारी वजह से इस स्टूडियो की रेपुटेशन खराब हुई है, इसीलिए अब तुम्हारी सारी एक्टिविटीज को ब्लॉक कर दिया जाएगा और साथ ही तुम्हें 1400 मिलियन डॉलर्स का मुआवजा देना होगा। ये सुनकर यान ली के पास जाकर कहती है, सॉरी मैं गलत थी, प्लीज इस सिचुएशन में मेरी हेल्प कर दो, आज के बाद मैं कभी तुम्हें टारगेट नहीं करूंगी। लेकिन ली उसकी हेल्प करने से मना कर देती है। फिर कुछ सिक्योरिटी गार्ड्स आकर यान को पकड़कर वहाँ से ले जाते हैं। इसके बाद चेयरमैन अपने घुटनों पर बैठकर उससे माफी मांगता है, लेकिन यूफेन बोला, तुमने अपनी पावर का यूज करके यहाँ की फीमेल एक्ट्रेस के साथ मिसबिहेव किया है, तुम्हें माफी नहीं बल्कि सजा होनी चाहिए। तभी चेयरमैन उसके पैरों में गिरकर कहता है, मिस्टर यू प्लीज इस बार मुझे माफ कर दो, मैं पूरी लाइफ आपका सर्वेंट बनकर रहूंगा। लेकिन कुछ सिक्योरिटी गार्ड्स आकर उसे भी पकड़ कर ले जाते हैं। इसके बाद यूफेन सबसे बोला, आज से मिस ली इस स्टूडियो की नई सीईओ होगी, क्या किसी को इसमें कोई ऑब्जेक्शन है? अगले सीन में वो दोनों वहाँ से जा रहे होते हैं। तभी उनके पास एक कार आकर रुकती है जिसमें से एक पर्सन बाहर आकर यूफेन से बोला, मिस्टर यू मेरा ओनर आपसे मिलना चाहता है। यूफेन कहता है, कौन है तुम्हारा ओनर? तो वो आदमी बोला, उनका सरनेम भी यू है। फिर वो दोनों उसके साथ बैठकर चले जाते हैं। अगले सीन में वो आदमी उन्हें एक घर में ले जाता है। तभी वहाँ पर एक आदमी आता है जो उससे बोला, मैं तुम्हें अपने आप से इंट्रोड्यूस करवाता हूँ, मेरा नाम यूसी है और रिलेशनशिप में मैं तुम्हारा ग्रेट अंकल लगता हूँ। इसी के साथ ही इस ड्रामा की ओपन एंडिंग होती है। अगर इसका सीजन टू भी हुआ तो हम उसको जल्दी एक्सप्लेन करेंगे। ऐसे ही नई चाइनीज ड्रामास देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.